अगले आदेग देड़ गंटे तक आप हमारे साथ बने रहे हैं और देश दुनिया की मुक्तलिफ खबरों पर हमारी नजर रहेगी लेकिन प्रोग्राम के फार्मेट के मताबिब प्रोग्राम की शिरुवाद आलमी तारी पर एक नजर उसके बाद प्रोग्राम में मुक्तलिफ मौज़वाद पर बात होगी खुशामदीद गुड बॉर्निंग बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ जॉइन करने के लिए हमेशा आप साथ देते हैं इस प्यार, महबत और तावन के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सोशल मीरिया प्लैटफॉर्म्स के लावा टेलिविजन स्क्रीन पर भी आप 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 देख रहे हैं, सुन रहे हैं और अपना तज्जिया और तबस्रा भी करते हैं, अपना ओपीनियन या फीड़बैक हम तक पहुंचाते हैं, उसके लिए भी आप सभी का बहुत बहुत हैं कि ठीक ठाख खेर वाफियत से होंगे, तो आज के दिन की कुछ बड़ी ख़बरों की तरफ जाने से पहले, या आहम वाजवात पर जाने से पहले, हिस्ट्री आफ देख में खास क्या है, वो आपको बताएंगे, और शुरुवात आज के दिन के साथ ही करते हैं, इतिहा कुछ एहम वाकियात उन से आपको रूबरो कराया जाए, हिस्ट्री आफ देडी में, 1971 में भारत पाकिस्तान के दर्मियान एक एहम वाइदा हुआ, जिसमें दोनों मालिक ने इस बात पर इतफाक किया, कि दोस्ताना तालुकात को आगे बढ़ाया जाए, 9 अगस्त 1971 को ये पेशरफ दोनों हमसाय मालिक के दर्मियान हुई, साल 2000 में पार्लिमेंट ने मध्यप्रदीश तश्कीले 9 बिल 2000 को मंजूरी दी और इसके बाद 36 गड़ रियासत का क्याम अमल में लाया गया, यानि 2000 के बाद जब 36 गड़ रियासत को बनाना था, तो पार्लिमेंट की जानि मध्यप्रदीश जो रिया और इसके मुताबिक बिल लाया गया, जिसके बाद 36 गड़ रियासत को बनाने के लिए मद्जूरी मिली, 2003 में बंगला देश में कश्टी उल्टी हादसा पेश आया, 400 लोगों की मौत आज ही के दिन हुई, और ये चटेगॉंग के इलाके में हु जब नागसाकी से पहले हिरोशीबा पर हमले में 1,4,000,000 लोग मारे गए थे और इस दूसरे हमले में 74,000 से ज्यादा हलाकते हुई थी, लेकिन सबसे खतरनाग सुरतेहाल तब बनी, जब दुनिया भर के अंदर इस तरह की सुरतेहाल पैदा हुई, या बिल खुस जापान क चोड़ रहा था, तो आज के दिन ये वाक्रा पीश आया, जब हिरोशीमा पर एटम बॉम अमेरिका ने गिराए, 1948 में पाकिस्तान के पहले डाक टिकटू का सेट आज ही के दिन जारी किया गया, आजादी के एक साल के बाद पाकिस्तानी हुकूमत की जानिब से इसलाम अबाद से फैसला हुआ, 1788 में गुलाम कादिर ने आज ही के दिन्चुरे से दिल्ली के सुल्तान शाह आलम दोम को अंधा किया हमला हुआ 9 अगस 1788 को 1831 में अमरीका में पहली मरतबा भाप के इंजिन वाली ट्रेन चली दुनिया की पहली ट्रेन थी जो 9 अगस को शुरू हुई 1831 में और 1979 में कलकता की यादगार और छित्र कॉलोनी का नाम बदल कर शहीद मिनार रखा गया ये फैसला भी हुकुमत की जानिब से हुआ और इस फैसले पर अमर्द रामद 9 अगस्ट 1979 को हुआ हिस्ट्री आफ दे डे में ये बड़ी बाते थी आज के दिन के हवाले से जो तारीक में आपके सामने हमने रख दी हैं आज जुलाई और अगस्ट में भी जा रही है मुबसरीन का मानना है कि सड़क हाजसात में इनसानी जानों का जिया जुम कश्मीर के अंदर लगातार देखने को मिल रहा है और अगरचे इस हवाले से इन हाजसात पर काब उपाने के लिए बहुत सारी कोश्चे भी की जा रही है लेकिन ताज़तरीन आंकड़े जब सामने आते हैं तो उन से यही बात सामने आती है कि इन हाजसात में आए रोज इजाफा देखने को मिल रहा है इस साल के पहले साथ महीने आप देखेंगे तो कोई भी अच्छी खबर जमो कश्मीर के लिए नहीं है क्योंकि पहले 6-7 महीनों के दौरा नहीं जमो कश्मीर के अंदर वो आदादों शमार आए जो 2022 में थे और उमीद ये की जारी थी कि शायद ऐसा इस बार ना हो सिर्फ कश्मीर सुबे के आप फिगर्स पहले देखेगा जब आप लिस्ट वाइस देखते हैं किस रिस्ट्रिक्ट में कितने हादसात हुए हैं तो स्रेनेगर टॉप अफ दे लिस्ट है 225 सडख हादसात रिकॉर्ड की गए और इस साल बाइकर्स या टू विलर्स सबसे ज्यादा हादसात का शिकार स्रेनेगर और बडगाम के इलाकों में हुए हैं जो आप तक के फिगर्स बताते हैं सरकारी आदादो शमार से पता चलता है कि 2023 में पहली इन 5-6 महीनों के दौरान या शिश्शमाही में सडक हादसात में तश्वीशनाक इजाफा अगले 6 महीनों के दौरान या 5 महीनों के दौरान क्या सिच्वेशन रहने वाली है शायद उसकी भी एक अकासी करती या तस्वीर हमारे सामने है कि ये सिलसला अभी भी थम नहीं रहा है 135 लोगों ने जान 5-6 महीनों के दौरान गवाई है और अदादोशमार ये भी बताते हैं कि जनवरी से आब तक जहां 10,064 हादसात हुए है बढ़गाम जिले में ही 180 और सिर्फ स्रिनगर जिले को ये आप देखेंगे तो 225 हादसात रोनमा हो चुके है तो कुल में लाकर आप देखेंगे 11 जाने जाया हुई है 74 हादसात में कुलगाम के अंदर 80 हादसात बढगाम में हुए है जिसके नतीजे में 8 लोगों की मौत हुई है गांदरबल सेंटरल कश्वीर में 83 हादसात हुए है दो लोगों की जान गई 22 पूरा में 38 हादसात हुए इसके नतीजे में 3 लोगों ने अपनी जान गवाई पुलवामा में 69 हादसात हुए है 4 अमवात हुई और शूपियां साउथ कश्मीर में 20 हादसात हुए 3 अलमनाक हादसात भी शूपियां के अंदर देखने को मिले सरकारी आदा दुश्मार के मताबिक अवंति पूरा, पुलवामा और अनंतनाक भी ऐसे इलाकों में शामिल हैं जहां पर हादसात ज्यादा हुए है फैसल रियाज हमारे साथ हैं जरा और रिपोर्ट का खुलासा करते हैं सरकारी आदाद उश्मार तो बताते हैं कितने हादसात हुए हैं इसके एक तो ये कि बेसिक फैक्ट्स या वजवात को जब हम जानने की कोशिश करते हैं वो आज के वक्त में क्या इस मुफसिल रिपोर्ट में सामने आई है फैसल नमबर वन और दूसरी बात ये कि इतने हादसात होने के बावजूद एक्ट क्या हुआ है एड्मिंस्रेटिब पार्ट पर अधिकी जाद तरिक एकशिएंस की बात हो जो आज़ाद उश्मार सरकार की तरफ से दिया गया है कि आपने भी का कि 2030 की पहले इन महीनों में करीबन 10,000 की करीब एक्सिएंस हुए है मुक्त लिप्रिस्टिक में कश्मिर वादी में और जिसमें 135 लोगों की जान भी गई है जो डिटेल सामने दीगी है कि सबसे पहले नंबर प्रिटिस्टि नेगाटिस्टिक आता है जहाँ पे 25 एक्सिएंस हुए और आठ लोगों की मौत भी गई हुए उसके बाद जिस्टिक की बात पर जहां पे 27 के करीब एक्सिएंस हुए है और 25 एक्सिएंस हुए इसी तरीके से बढ़ गाम 80 एक्सिएंस हुए आठ लोगों की मौत भी गुलगाम में 17 एक्सिएंस हुए है फेटलिस की मौत हुई है शुपयान में 69 के करीब है अगृ कि लूब के बात करें हाँ जिखार है कि अब जहां तक बात है कि क्या कुछ सरकार की तरफ कि तरफ से लगाता है is उनकी तरफ से लगाता है स्मिनार्ज किया जाता है ड्रैवर्ड कुबलाए जाता है इस तरीके का फिगर सामने आया एकसिडंस रोज ब्रूस होते है खास करेंगे जो भाइक वाले इन वालवाते उनी की फैटलिटी जद्धा होते किसी गाइड से टकरा जाते हैं यह किसी बेरिकेर से टकरा जाते हो तो उनकी मौत वाग्य होते हैं तो इसके हवाले से आप देखिए ट्राफिक डिपार्टमेंट लिए है और किस तरीके से जो इनिशेटिव उपने लिए है सबसे पहले इचालान की बात करें तो इचालान की बड़ा बैस्तिन इश्यू बैस्तिन इनिशेटिव लिया गया है जो भी ट्राफिक करता है और करें चालान हो जाता है उसके इसाथ सिट्रीम लाइन इस होती है सजा यह बाज़ा बता दो कि अगर कोई शरापी के गाड़ी चलाता है और बाज़ा बता दो कि ब्रीज एनलाइजर से उनको इंट्रिडूस किया गया है आप देखें मुक्तलिव इलाकों में स्री नगरे के शरापी के गाड़ी तो नहीं चलाता है उसको चक किया जाता है और इस सरत में आपको यह भी बता दो कि जो आड़ आप दी स्टेट नए वीकल्स यहाँ पर लाएगे ट्राफिक डिपार्मेंट के लिए जो स्पीड को जो स्पीड के टरार सिस्टम जो सामने लाया उसे वाली में एक स्टेट वाली एक लिकी से सामने आया थी जो ट्वीटर पे उसका वीडियो वाइरल होगा तो विजन आवर उसको बुक किया गया और बाद अपर उनको ट्राफिक डिपार्टर में लाया गा उन्होंने आप ही मांगी कि आज के बाद पर ऐसा नहीं कि करो ऐसे हजारू ऐसे स्टेटर्स बाइक सिंडर्स करने वाले लोग हैं जिनको आए दिन ट्राफिक पुलिस जो है एरस्ट करती है मां पहला चाहता है उनको थोड़ा कांसिलिंग करती है कांसिलिंग के बाद को बाद अपर सोर पर छोड़ जाते हैं लेकिन अभी ये एक अभी पहल महीनों में जो तरह सामने आए हैं इसमें मजीद इसाफा होगा डिपार्टमेंट की तब से तो अलगातार कुशिक की जाते हैं लेकिन अभी भी जो मैक्सिमम लोग है बाइक जो बाइक चाहते हैं वो अभी इस चीज़ को नहीं समझ भाता है कि ओवर ड्राइविंग या हम किसी ज़ए से हम फिक वाइलेट करते हैं तो इससे हमारी जान को खतरा रहता है तो इन साथ महीनों का डारा है आज अब आप देखें यह साल खतम होगा अगर लोग नहीं समझेगे वो बच्चे नहीं समझेगे जो बाइक स्टेंट करते हैं तो कईनकी यह तस्विर्श जो जो मैक्सिमुम दिखा जा हुग कि ballet class sales में आ जाते हैं ओवर्सपीड करते है या इसी तरह के grandpa's comes to doing तू तफसलाफ फराहम करने के लिए अवरॉल एक तरह का तो हैबिचल वॉयलेटर कहलाता है एक शक्स वो होता है जो बार-बार इस तरह की हरकते करता है और उसके बाद स्ट्रिक्ट एक्शन लेनी की जरूरत भी है दूसरी बात ये कि गाड़ियां स्लो चलाई जाएं हेलमेट ज अंदर पिछले 5-6 महीनों में हमने देखे हैं और उसके बाद कारवाइस रेनिगर पोलीस ने की है वो भी काबले सताईश है लेकिन यह भी काफी नहीं है यह जरूर माना जा सकता है फिर आप यह कह सकते हैं कि एक वाइलेशन यह भी रूल्स की है कि आप कहीं पर भी गाड गहम से तकारीब से समझाने से काउंसलिंग से ही मसला हल नहीं होगा सकत एकदमात कवानीन के मताबिक भी उठाने की या इस वक्त जरूरत है ताकि कम से कम यह बात समझ में आए कि ट्रैफिक वाइलेटे अगर एक बार होते हैं तो उनको यह महसूस कहीं ना हो कि ट्रैफिक के अफराद में कि कोई एक भी उनमें से बिचट जाए बरहल येक हमारे सामने तश्वीशनाक सुरतहाल है तस्वीर हैं और ये पिछले साल आप छोड़िएगा दो हजार बाइस में भी दो हजार के करीब सड़क हादसाद बलकि इससे ज्यादा हुए लेकिन गहर सरकार्या आपके सामने हमने रख दी है और इसमें सबसे खतरनाग सिच्वीशन जो है वस्रेनगर के अंदर जहां पर एकदमात उठाने के बावजूद भी साहिल धाईसों के आसपास हादसात हुए है बिलकुल अगर इस हवाले से बात करें जिस तरीके से फैसल भी कह रहे हैं थे कि बाईक क्राइडर जो है जो नौजवान यूथ है उनमें हादसात का ज्यादा रुजाहन पाया गया है क्योंके वो और टेकिंग भी करते है और फास ड्राइविंग भी करते है इस हवाले से इंतिजामिया को बहुत संजीदा होना चाहे और जो लोग जो नौजवान वालदेन की कमाईी पर गाड़ी या बाईक चलाते हैं अगर खुदा नखासता उन्हें कोई हादसा पेश आए तो सबसे पहले उनके वालदेन के खिलाब कारवाई होनी चाहे ताकि आगे जाकर ऐ होले से अगर हम बात करेंगे तो जमू कश्मीर में एक बात गुजश्च तक कई दाहियों से सामने आ रही थी कि जब भी मरकजी सरकार की सिकीमों की बात की जाती है तो कहा जाता है कि जमू कश्मीर के अंदर ये सिकीम है आते ठक जाती है रुक जाती है और जमीनी सता पर इनको अमलाने में इन्तिजामिया हमेशे नाकाम रहती है। लेकिन इस बार इन्तिजामिया की जानिब से अब संजीदा इकदामात उठाए गए ताकि इन सिकीमों का फायदा आम लोगों को भी मिले और जमीनी स्ता पर इनको अमलाने में आसानी भी होगी। बिल्कुल इंतिजामे की जानिब से कुछ एकदमात उठाए गए और इनमें ये है कि सेक्रेटरी इसके ग्रूप की तश्कील देने की हिदायात जारी कर दी गई है क्योंकि कई अफसान के तरफ से शिकायद की गई है कि बजट तो सरकार की तरफ से पेश किया गया और उसके बाद रकुमात भी वागुजार हुई लेकिन मरकजी मुआवनत वाली जो स्कीमे हैं सेंट्रली स्पॉंसर्ट स्कीम्स जो हैं उनके तहट या जो बीम्स के जरीए इसके मेटिक रिलीज होता है वो एक बड़ी परिशानी बड़ा बसला उनके लिए है यही वज़ा है कि अब सरकार ने तीन साल का जो आडिट पा सामिया ने सेक्रेटर्यू के ग्रूप की तश्कील देने की हिदायात जारी किये हैं ताकि कुछ जो परिशानिया इस वक्त हैं उनको दूर किया जा सके। एक मीटिंग मुनक्टेद हुई जिसमें आला सती मीटिंग के दौरान जो स्पॉंसर्ट स्कीमे हैं मरकजी सरकार की जानिब से उन पर तफसीली तोर गोरोखोज किया जा सके उनका नफास अबल में लाए जाए और तमाम इंतिजामी सेक्रेटर्यू को हिदायत दी गई कि वो फौरी तोर पर एकदमात उठाए और जो मुश्किलात आ रही है जो परिशानिया आ रही है फाइनेंशली अगर कहीं पर क्रंच है तो वो भी कंसर्ण अथॉर्टीज के नोटिस मिलाए और परिशानिया दूर किया जाए अब क्या मसला बन रहा है कि जब मनसुबों को क जाने की एक कोशिश हो रही है ताकि उनको इस्तवाल में सही तरीके से लिया जाए फंड्स मुख्त तो किये जा सकते हैं लेकिन इन अफसरान ने चीफ सेक्रिटरी के दफ्तर में वापस शिकायात पहुचाई कि इस दोरान उन्हें कही तरह की मुश्किलात से गुजरना प जो असल में आमदनी है उसके आधाफ तेह करने की हिदायात दी गई है लेकिन प्रिंसपल सेक्रिटरी जल शक्ती मैकमा और प्रिंसपल सेक्रिटरी पबलिक वर्क्स डिपार्ट्मेंट की तरफ से चीफ सेक्रिटरी को बीम्स के जरीए मरकजी मौवनत वाली स्कीमों के जर लेकिन मरकजी मौवनत वाली स्कीमों के तहर जो पैसा उनको मिलना चाहिए वो वक्त पर ना मिलना कई बार टेक्निकलिटीज के इशू हैं परिशानिया आती हैं अब जाकर सरकार की तरफ से इंतजामी सेक्रेटरीज को और चीफ सेक्रेटरी को बिलखुसूस कहा गया है कि व अब जाकर सेक्रेटरीज के ग्रूप को तश्कील दिया जाएगा जिसके बाद यह आगे का लायमल तैय करेंगे और अफसरान को जिस वक्त दुश्वारियां पेशा रही हैं फंड्स की वागुजारी में वो इस ग्रूप के जरिये दूर करने की एक कोशिश है इसलिए यह बात हो रही थी जुमकिश्मीर इंतजामिया के हवाले से और भी मौजवात है जिन पर हम प्रोग्राम के अंदर बात करेंगे और उन पर रोशने डालेंगे लेकिन यहाँ पर रुकते है एक छोटे से तिजामती वक्ते के लिए